दोस्तों अभिकथन दे रखा है कि भारत में दुग्ध उत्पादन दुनिया के अन्य देशों की तुलना में कम है, यानी कि जो मिल्क का प्रोडक्शन है, दुग्ध का जो उत्पादन है वो अन्य देशों की तुलना में कम है, जो कि बिल्कुल बात सही है। लेकिन भारत के पशुपालक गरीब हैं, ऐसा कहां ना तो दे रखा है ना इसका कोई कारण हो सकता है, मतलब उल्टा हो सकता है, फिर भी शायद ऐसा सोचे हम, लेकिन अभी तो ये कारण ही गलत है। मतलब मेरा ये मानना है ए सही है लेकिन आर स्वयं गलत है। पहला यानी ए इसका आंसर हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों बहुत ही शानदार एक किताब reasoning की हम लोग करवा रहे हैं। ntpc रेलवे के लिए बहुत स्पेशल है ये, रुक्मणी पब्लिकेशन की platform series बहुत ही बेहतरीन किताब है दोस्तों। और इसकी अगर मैं मानता हूं बात तो 2016 के शिफ्ट नंबर 2 का एक पेपर यहां पे सॉल्व करवाया जा रहा है। प्रीवियस ईयर यानी कि दोस्तों पिछले वर्षों के पेपर्स को बेहतरीन तरीके से एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज तरीके से समझाया गया है। लिए चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। ध्यान से देखेगा, आपको कहा गया है 12 दोस्तों T W E L V E 12 का कोड 87 है। पहली चीज तो दोस्तों ये बड़े अक्षरों में दे रखा है तो मुझे लग रहा है कुछ ना कुछ दाल में काला होगा। अब ऐसा सोचे कि 12 को 87 है तो 11 को 86 हो सकता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। पहले एक बार चेक करते हैं, टी को 20 कहते हैं, ये आपको मालूम होगा, मालूम नहीं होगा तो दोस्तों याद रखिए एक बहुत ही प्यारी चीज जो शायद बहुत सारी बार बता चुका हूं मैं, ई जो टी, ई आता है 5 पे, जे आता है 10 पे, ओ 15, टी 20 और वाई 25 यानी 25 पे आता है। वाई 25 पे आता है यानी डब्ल्यू आता है दोस्तों 23 23 नंबर पे, ई 5 नंबर पे आता है दोस्तों, एल आता है 12 पे, वी यू वी डब्ल्यू दोस्तों ये आता है 22 पे और ये पुनः 5 पे। इनको एक बार जोड़ने का प्रयास करते हैं दोस्तों, 5 और 5 10, 10 और 20 हो गए 30, 30 के बाद हमारे पास आ गए 42, 42, 42 और 20 दोस्तों आपके 64 हो जाएंगे, और 64 में अगर 23 जोड़ते हैं, 64 में 23 दोस्तों 87 हो जाएंगे। यानी कि कुल मिला के हमारे पास ये का जो जितने सारे अक्षर दे रखे हैं स्पेलिंग के अंदर, उस शब्द के स्पेलिंग को अक्षरों के अनुसार उनकी संख्या लिख दीजिए, उन सारी संख्याओं को जोड़ दीजिए, हमारे पास 87 आ रहा है। अगर ये 87 आ रहा है तो हमें पता चले 11 कितना आ रहा है। तो दोस्तों E L E V E N लिख देते हैं अपन। एन होता है 14 पे, ई 5 पे और एल 12 पे और वी 22 पे।
दोस्तों पांच और पांच दस, दस और पांच पंद्रह और चौदह उनतीस, ट्वेंटी नाइन। उनतीस में अगर मैं बारह जोड़ता हूं, सोचिए जरा, उनतीस में बारह जोड़ा तो इकतीस और इकतालीस फोर्टी वन हो गए। इकतालीस में अगर बाईस जोड़ते हैं हम लोग तो हो जाते हैं सिक्सटी थ्री, तिरसठ। क्या ऐसा कोई ऑप्शन दे रखा है? बिल्कुल दे रखा है। तो आपको पता चला कि ऐसा ना सोचिएगा कि ट्वेल्व अगर एटी सेवन है तो इलेवन एटी सिक्स हो जाएगा। हमें उसके पीछे REASONING लगानी पड़ेगी, तर्क शक्ति लगानी पड़ेगी। और दोस्तों ट्वेल्व आपको बड़े अक्षरों में दे रखा है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। ये भी एक बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। मैं मानता हूं कि वैसे तो बहुत ही सरल आसान प्रश्न है, लेकिन आपका समय खा सकता है। उसके लिए क्या करना है दोस्तों, कुछ भी नहीं। पहले तो देख लो भाग दे रखा है क्या, प्लस दर्शाता है भाग। दोस्तों प्लस दर्शाता है भाग, प्लस दर्शाता है भाग और प्लस दर्शाता है भाग, प्लस दर्शाता है भाग। अब आप बात को समझ रहे हैं मेरी। मैं ऐसा चाहूंगा कि ये तीन बटा दो वाले पंगे में तो ना फंसूं, या तो ए या डी को पहले ट्राई करना चाहिए। तो सबसे पहले ए को ही कोशिश कर लेते हैं दोस्तों। मैंने ए को यहां कोशिश किया, बड़ा है, बड़ा है का मतलब होता है प्लस, यानी तीन के साथ दो को जोड़ा। दोस्तों छोटा है, छोटा है दर्शाता है गुणा, यानी कि चार हो जाता है। क्रॉस यानी कि गुणा दर्शाता है ग्रेटर देन को। दोस्तों उसके बाद दे रखा है पुनः आठ, अब आठ के बाद दे रखा है प्लस, मैंने कहा था प्लस का मतलब हो गया भाग। और उसके बाद आ गया दोस्तों छोटा है, छोटा है का मतलब हो जाता है, अम, शायद मैंने यहाँ पे भी गलती कर दी है, छोटा है दर्शाता है माइनस को, तो यहाँ भी माइनस लगाना पड़ेगा मुझे और यहाँ भी माइनस लगाना पड़ेगा मुझे। मैंने यहाँ एक्चुअली देख लिया था छोटा है को। चलिए दोस्तों तीन और दो छह हो जाते हैं, तीन दो पांच हो जाते हैं और पांच माइनस एक चार हो जाते हैं। वापस से देखिएगा, तीन दो पांच, पांच माइनस एक चार, यानी पांच माइनस चार एक लिखेंगे हम इधर। इधर अगर अपन देखते हैं आठ बटा चार हो जाते हैं, दो और दो में से दो गए शून्य। क्या आपको लगता है कि एक बड़ा है शून्य से? बिल्कुल बड़ा है। तो मुझे नहीं लगता आगे मुझे सॉल्व करने की आवश्यकता है। मेरा प्रयास यह रहेगा कि सबसे पहले मैं अगर कोशिश करूं डिवाइड यानी भाग देने वाला जो पोर्शन था उसको मैंने छोड़ दिया। अगर पहले वाला होता तो उसको भी छोड़ देता। क्यों? क्योंकि ये तीन बटा में आ रहा है। मैं ये नहीं कहता हूं कि इससे आंसर नहीं आएगा, इससे आंसर आने की संभावना कम रह जाती है, क्योंकि REASONING है, मैथ्स नहीं है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। ये बहुत ही वृहद विस्तृत एक प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण एक प्रश्न है दोस्तों। आपको दे रखा है विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान सभी में परीक्षा में।
बैठने वालों की संख्या है साढ़े चार सौ, तो कुल साढ़े चार सौ है, ये आपको दे रखा है। दोस्तों सभी विषयों में उत्तीर्ण होने वालों की संख्या एक सौ सड़सठ, वन सिक्सटी सेवन। देखते हैं जरा हमारे पास कितने एक दो और तीन हैं, तो तीन हमने बना लिए दोस्तों। सभी में उत्तीर्ण कितने हुए दोस्तों? 167। विज्ञान में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी हैं एक सौ इक्यानवे। विज्ञान में कितने लोग फेल हो गए? तो दोस्तों कुल मिला के साढ़े चार सौ हैं, और साढ़े चार सौ में से अगर मैं देखिएगा साढ़े चार सौ में से अगर एक सौ इक्यानवे माइनस कर देता हूं तो दस में से एक गया नौ बचेगा यहाँ पे, चौदह में से नौ गए तो पांच बचेगा यहाँ पे, और फिर हमारे पास बचता है तीन, तीन में से एक गया दो, यानी कुल मिला के यहां कुल संख्या आएगी 259 की। क्या ये बात समझ आ रही है? हमने विज्ञान में से अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों को हटा दिया, तो विज्ञान में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों को हटा दिया तो कुल उत्तीर्ण की संख्या आप आ गई हमारे पास, और वो हो जाती है 259। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। गणित में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी आपको दे रखे हैं 199। दोस्तों अगर गणित में 199 विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हैं तो उत्तीर्ण कितने दोस्तों? साढ़े चार सौ में से एक सौ निन्यानवे माइनस कर देता हूं, तो वैसे आपको पता है साढ़े चार सौ में से दो सौ माइनस करते हैं तो ढाई सौ बचते हैं, ढाई सौ का मतलब है दो सौ इक्यावन। ये लीजिए साहब दो सौ इक्यावन यहां आ गया। इसके बाद मैं बात करता हूं सामाजिक विज्ञान में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, दोस्तों वो दे रखे हैं एक सौ पचहत्तर, तो साढ़े चार सौ में से एक सौ पचहत्तर माइनस कर देते हैं, दस में से पांच गए पांच, पांच का हो गया चार, चौदह में से सात गए तो सात और बाकी बचा दो, दो सौ पचहत्तर विद्यार्थी इधर आएंगे। दोस्तों ये हमारा सामाजिक हो गया, ये हमारा विज्ञान हो गया, और यहाँ कुल संख्या मैंने बाहर की तरफ दे दी है। अब आगे देखते हैं आगे क्या दे रखा है। सभी विषयों में अनुत्तीर्ण हो गए साठ, यानी इसमें से साठ तो कुल माइनस ही करने हमें। केवल विज्ञान में है दोस्तों बावन, तो केवल विज्ञान वाले इधर आगे बावन, और दोस्तों केवल गणित में आगे अड़तालीस, केवल इधर आगे अड़तालीस, और केवल वाले जो सामाजिक हैं दोस्तों वो आ गए हैं हमारे पास सिक्सटी टू, बासठ। अब आपसे क्या कहा गया है वो समझिएगा। पहला प्रश्न पूछा गया, कितने विद्यार्थी केवल दो विषय में अनुत्तीर्ण हुए? ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जो केवल दो विषयों में अनुत्तीर्ण हुए हैं?
तो केवल दो विषयों में अनुत्तीर्ण कौन होंगे? जो केवल एक वाले माइनस कर देता हूं। अगर जो केवल एक विषय में उत्तीर्ण हुए हैं वही तो केवल दो में अनुत्तीर्ण हो जाएंगे। यानी कि अगर मैं बावन के साथ अड़तालीस के साथ बासठ को डाल देता हूं, ये ऐसे लोग हैं जो केवल एक एक में उत्तीर्ण है, यानी केवल एक एक में उत्तीर्ण है, यानी बाकी दोनों में अनुत्तीर्ण है। तो दोस्तों यहां पे अगर अपन देखें तो आ जाएगा हमारे पास दो और दो चार आठ, मतलब आठ और दो दस और दो बारह का दो हासिल लगी एक, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह और एक सोलह, कुल मिला के एक सौ बासठ ऐसे विद्यार्थी हैं जो केवल दो विषयों में अनुत्तीर्ण रहे हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, कितने विद्यार्थी, एक बार ये मिटा देता हूं मैं आपके लिए, इसको मैं पुनः दो सौ पिचहत्तर लिख देता हूं। अब देखिएगा दोस्तों, कितने विद्यार्थी कम से कम एक विषय में उत्तीर्ण हुए हैं, कम से कम एक विषय में उत्तीर्ण तो हुए ही हैं, ऐसे कितने लोग हैं दोस्तों। तो अभी हमें क्या करना होगा, कम से कम एक में उत्तीर्ण होने के लिए ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मेरे पास कुल विद्यार्थी थे 450 और 450 में से 60 ऐसे विद्यार्थी थे जो सभी विषयों में अनुत्तीर्ण हो गए। तो दोस्तों अगर मैं इस 450 में से ये 60 घटा दूं तो मेरे पास आता है 390, जो कि ऐसी एक संख्या होगी जो कम से कम एक में तो उत्तीर्ण हुए ही होंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं कुल संख्या ये है और इतने तो सभी में अनुत्तीर्ण है। अगर ये सभी में अनुत्तीर्ण है तो बाकी जो बच गए वो किसी ना किसी एक विषय में कम से कम उत्तीर्ण होंगे ही होंगे, यानी कि 390 इसका उत्तर आ जाएगा। तीसरी चीज दोस्तों, कितने विद्यार्थी गणित तथा कम से कम एक और विषय में उत्तीर्ण हुए हैं, गणित तथा कम से कम एक और। दोस्तों अगर आप देखें केवल गणित में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी हैं 199। तो दोस्तों आपको कहा है कि कितने विद्यार्थी हैं जो गणित तथा कम से कम एक। देखिए दोस्तों कुल विद्यार्थी जो गणित में पास हुए हैं वो दो सौ इक्यावन है, मेरी बात को समझिएगा, कुल ऐसे विद्यार्थी जो गणित में पास हुए हैं वो दो सौ इक्यावन है, ये आपको दे रखा है। अब दो सौ इक्यावन में से केवल गणित वाले कितने दोस्तों, अड़तालीस। केवल गणित वालों को हटा देंगे तो बाकी वो ही बचेंगे जो साथ वाले हैं किसी के। तो इधर में से देखूं ग्यारह में से आठ गए तो तीन बचे, यहां शून्य रह गया और दो सौ, कुल मिला के दो सौ तीन ऐसे विद्यार्थी हैं जो गणित तथा कम से कम एक में। तो दोस्तों आपने देखा बहुत ही प्यारा प्रश्न था और इसका एक्सप्लेनेशन भी बुक में पूर्ण रूप से नहीं दे रखा है, तो मैंने प्रयास किया एक एक बात को आपको समझाने का, एक एक आंसर तक लेके जाने का। एग्जाम में अगर ये प्रश्न आता है तो पहले इसको देख के ये तैयार कर लीजिए, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। आगे लिए चलता हूं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। ये वाला जो प्रश्न है ये जब भी आता है एक बात जरूर कहता हूं, अंग्रेजी का प्रश्न है, reasoning का कम, पहले अंग्रेजी आनी चाहिए। यानी कि अगर मुझे इसको देखते से ही वॉक याद आ रहा है, यानी मेरी अंग्रेजी दुरुस्त है। दोस्तों इसको देखते तो आपको सभी को रन याद आ जाना चाहिए। ये जब ऐसे ही शब्द चल रहे हैं तो यहाँ पे स्लीप हो जाएगा और वैसे यहाँ आपको नजर आ रहा है कि जंप आएगा। तो वैसे तो चारों के चारों वर्ब हैं, चारों के चारों ऐसी क्रियाएं हैं जो मनुष्य करता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे वो एक्टिव रहता है, यहाँ पे भी एक्टिव रहता है और यहाँ पे भी एक्टिव रहता है। यह एकमात्र ऐसी ऐसी क्रिया है जहां पे वो एक्टिव नहीं पैसिव रहता है, सोया पड़ा रहता है। तो अगर मुझे कहा जाए कि इनमें से अलग कौन सा है तो फिर यही कहलाएगा। आगे लिए चलता हूं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। ये जो प्रश्न है दोस्तों ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस तरह के प्रश्नों में हमें क्या करना चाहिए, पहले तो जो डेटा दे रखा है वो, उसके अलावा कोशिश ये करनी चाहिए कि गणित के कुल जो है वो स्टार्टिंग में ही जोड़ के रख लो, कहीं ना कहीं डेफिनेटली काम आने वाले होंगे। तो आपको दे रखा है दोस्तों सात और दो नौ, नौ और तीन बारह, बारह और पांच अगर मैं करूं तो सत्रह का सात आ जाएगा। इसको ऐसे नहीं लिख के मैं यहां पे लिख देता हूं गणित। गणित में मेरे पास सत्रह का सात आ गया, हासिल एक लगी, पांच और एक छह और चार दस और पांच पंद्रह और तीन अट्ठारह, एक सौ सत्तासी गणित में आ गए दोस्तों। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं भौतिकी, तो भौतिकी में आप देख सकते हैं पांच और दो सात, सात और दो नौ का नौ आ गया दोस्तों, छह और छह बारह, सात और सात चौदह, चौदह और बारह अगर मैं जोड़ता हूं तो हो जाते हैं छब्बीस। उसके बाद बात करता हूं दोस्तों रसायन की, तो रसायन में अगर आप देखें दो और दो चार, चार और छह दस, दस और आठ अट्ठारह का आठ हासिल लगी एक, छह और छह बारह, बारह और नौ, बारह और नौ गए आपके इक्कीस, दो सौ अठारह इधर आ गए रसायन में। वनस्पति विज्ञान दोस्तों, वनस्पति विज्ञान में आ, देख सकते हैं आप आठ और आठ और आठ, मतलब कुल मिला के आठ दिया चौबीस का चार आ जाएगा।
फिर उसके बाद बात करते हैं दो तो चार और दो छः, छः और तीन नौ, नौ और तीन बारह, बारह और पाँच सत्रह, एक सौ चौहत्तर आ जाएंगे दोस्तों। और आखिरी में बच गया दोस्तों जीव विज्ञान। जीव विज्ञान में अगर मैं लेता हूं दोस्तों तो हमारे पास सात और पाँच बारह, बारह और छः आपको नजर आ रहा होगा अट्ठारह का आठ हासिल लगी एक, चार और एक पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह और छः एक सौ अंठानवे। तो हमने क्या किया, पहले तो इन सभी को जोड़ के रख दिया। दोस्तों मैं तो चाहूंगा एक काम और करें, इनको भी आपस में जोड़ के रख दें। दोस्तों पांच और दो सात, सात और दो नौ, नौ और सात सोलह का छः हासिल लगी एक, पाँच और एक छः, छः बारह, छः अठारह, अठारह और चार बाईस और चार बाईस और चार आपके हो गए छब्बीस। इधर देखें दोस्तों पाँच और दो सात और दो नौ और सात, नौ और सात सोलह और आठ, सोलह और आठ हो गए चौबीस का चार हासिल लगी दो, चार और दो छः और छः बारह, बारह और पाँच सत्रह, सत्रह और छः, सत्रह और छः आ गए आपके सत्रह और छः तेईस। इधर चलते हैं दोस्तों आगे, तीन और छः, छः और चार दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और तीन बाईस का दो हासिल लगी दो, पाँच और दो सात, सात और सात चौदह, चौदह और चार अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस और पाँच छब्बीस। लास्ट वाला भी कर ही देते दोस्तों, दो और दो चार, आठ और दो दस, दस और सात सत्रह, सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस और पाँच चौबीस का चार हासिल लगी दो, तीन दो पाँच, पाँच और पाँच दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस और एक इक्कीस, इक्कीस और सात दो सौ चौरासी। अब देखिए कितना आसान हो जाता है काम। सभी चारों कॉलेज के प्रदर्शन को एक साथ ध्यान में रखते हुए किन समूहों का संयोजन सबसे कम सफल होगा? दोस्तों रसायन और वनस्पति, ये रहा रसायन, ये रहा वनस्पति, और भौतिक और रसायन, भौतिक और रसायन तो बहुत बड़ा नंबर आ जाएगा। जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान, जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान ये दोनों 200 से कम है। गणित और भौतिकी, गणित और भौतिकी दोस्तों मुझे लगता है यही दो ऐसी संख्याएं हैं जो दोनों 200 से कम है। मेरे तरफ से तो बिना मैं जोड़े इसका आंसर कर देता हूं जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान, क्योंकि आप देख सकते हैं बाकी सारे में 200 या 250 से जुड़ रहे हैं ज्यादा, यही एकमात्र ऐसा है जिसमें 200 से कम, यानी कुल मिला के वैल्यू जो है 400 से भी कम रह जाएगी। तो इसका आंसर आ जाएगा जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। सभी कॉलेजेस को ध्यान में रखते हुए किस विषय में विद्यार्थियों की कम मात्रा सफल रही? सबसे कम आप देख सकते हैं 234, 234 है क्यू नहीं, आपसे पूछा है कि किस विषय में, तो विषय में सबसे कम जो वैल्यू है वो आप देख सकते हैं वनस्पति विज्ञान है, तो यही मेरा उत्तर हो जाएगा। देखिए जरा कितना फास्ट हो गया हमारा आंसर। सभी विषयों में प्रदर्शन को ध्यान रखते हुए किस कॉलेज में सबसे कम, आपको कहा है दोस्तों किस कॉलेज में सबसे कम, यानी कॉलेज में अगर मैं देखता हूं तो मेरे पास सबसे कम आते हैं क्यू में, तो ये मेरा उत्तर हो जाता है। तो आपने देखा कि हमने अगर ये जो पहले एक्सरसाइज करी ये डेफिनेटली मतलब निश्चित रूप से मेरे बहुत काम आई, अन्यथा मुझे इन सबको बार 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 जोड़ते रहना पड़ता। इनको एक बार जोड़ लेना ही चाहिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में एग्जाम में आता ही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये वाले प्रश्न भी एग्जाम में आजकल आ रहे हैं काफी। इसमें आपको सबसे पहले मैं आपको पुनः कहना चाहूंगा कि एग्जाम में करना क्या है ये समझिएगा। एग्जाम में करना ये है कि आपको ये देखना है कि हमें इससे एक वर्ड बनना चाहिए, ये सबसे पहली बात है। अब ये वर्ड जो है वो इन ऑप्शन में से बनना चाहिए। तो हमारे पास ए दे रखा है फाइव, वन और फोर। तो दोस्तों फाइव की संभावना ज्यादा है क्योंकि इससे शुरुआत हुई है। तो अभी मैं देखता हूं सी आया, थ्री पे दोस्तों ओ आया, सेवन और टू। तो एक काम करते हैं सेवन और टू, सेवन और टू में क्या है दोस्तों, सेवन में है सिक्स और पी है पी, तो या तो आ जाएगा सी ओ पी, सेवन पे है एम, तो या तो आ जाएगा एम और पी या आ जाएगा पी एम। अब कॉप में से ज्यादा कॉम्प अच्छा लग रहा है मुझे, तो मैं एक बार कॉम्प को फॉलो करता हूं, सेवन को पहले लेके चलता हूं। सिक्स फोर एट वन आप देख सकते हैं सिक्स पे दे रखा है एल और उसके बाद दे रखा है ए, और मुझे शायद अब बताने की जरूरत नहीं है, कंप्लेन बन गया है और मेरा काम आसान हो गया है। मैंने क्या किया दोस्तों, यही चीज आपको बताना चाहूंगा कि जिसकी बहुलता है चारों ऑप्शन में, अगर चारों ही अलग-अलग शुरू हो रहे हैं तो बात अलग है, अगर आप डायरेक्टली इसका शब्द बना पाए तो और भी बहुत बढ़िया है, लेकिन आमतौर पे इतने बड़े वर्ड में बहुत ज्यादा संभावना रहती है, डाउट्स रहती हैं, समय ज्यादा बर्बाद हो जाता है। उससे अच्छा फास्ट ट्रैक कैसे करना है दोस्तों, सबसे पहले तो ये देख लो कि ए और बी की शुरुआत में क्या है। शुरुआत में अगर आपको दे रखा है फाइव ज्यादा है, मतलब दो बार फाइव है, एक बार वन है, एक बार फोर है, नहीं फाइव की संभावना ज्यादा हो गई, मैंने फाइव को लेके शुरू कर दिया। फिर जब मैंने अगले दो लेटर देखे कॉम्प और कॉपम, तो मुझे लगता है कि इससे शायद कोई वर्ड बनेगा या नहीं बनेगा, बट इससे बनने की संभावना ज्यादा है, ज्यादा संभावना वाले को लेके चल गया, मेरा काम आसान हो गया। आगे लिए चलता हूं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। आपको दे रखा है कि लोहे की पटरियों के बीच एक छोटा सा अंतराल छोड़ दिया जाता है। आपने हमेशा देखा होगा कि लोहे की जब पटरियां बनती हैं, लगती हैं, तो हर पटरी के बाद में एक बहुत अच्छा सा गैप दे रखा होता है, अंतराल दे रखा होता है। लोहा गर्मियों में फैलता है, यही तो कारण है दोस्तों। लोहा फैलता है तो जो पटरियां हैं अगर एकदम जोड़ दी जाएंगी तो फिर वो उचट जाएंगी, उसको बचाने के लिए दोस्तों, यानी कि अभिकथन भी सही है, कारण भी सही है और अभिकथन का ही कारण है, यानी व्याख्या भी बिल्कुल उचित है। ए और आर दोनों सही है और आर ए की उचित व्याख्या है, ये मैं कह सकता हूं। अगले प्रश्न पे लिए चलते हैं दोस्तों।
यहां पे देखेगा दोस्तों, ऐसे को चुने जो अलग है, असंगत है। वैसे तो आमतौर पे इस तरह के क्वेश्चन में ये होता है कि आप इनका एक अंग्रेजी वर्ड बनाइए और शब्दों में डिफरेंस देखिए। यहां वैसा कुछ नहीं दे रखा है, बट एक चीज मैं देख पा रहा हूं दोस्तों, सारे के सारे पांच लेटर वाले हैं और दोस्तों पांचों लेटर के अंदर कुछ ना कुछ एक बार आपको एक वॉवल तो मिल ही रहा है, इसको छोड़ के तो मुझे लगता है यही उत्तर होगा। बाकी एक्चुअली में कोई तरह का उत्तर मुझे नजर आ नहीं रहा है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। ये जो प्रश्न है ये आपके एग्जाम में जरूर आते हैं, आते रहे हैं। ऐसा एक भी पेपर मैंने नहीं देखा जहां कम से कम दो या तीन सवाल केवल मात्र मैथमेटिकल ऑपरेशन से हों। दोस्तों इसको तो बस बहुत सिंपल से सॉल्व करना है और जितना आसान आप कर सकते हैं उतना आसान रखिएगा तो ही मजा आएगा, नहीं तो बॉस बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएंगी आपके लिए, मैं बता सकता हूं। मैंने यहां पे क्या किया, जो भी दे रखा है उसको लिख दिया। अब मान निकालना है मुझे दोस्तों। ये तो हो गया 40 दोस्तों, ये हो गया आपका 16 माइनस छः दोस्तों, 16 माइनस छः हो जाते हैं आपके 10 और 40 में 10 जोड़ते ही हो जाते हैं 50। बस और कुछ भी नहीं किया मैंने, मैंने जो दे रखी थी वो संख्याएं सारी लिख दी, काम चल गया मेरा। अगला प्रश्न आपके सामने दोस्तों, ये वाला भी प्रश्न बहुत ही सिंपल होता है। आपको देखना होता है कि भैया पेरिस दे रखा है और पेरिस का कोड दे रखा है के जेड I R H. मैं एक बात समझता हूं दोस्तों, अगर ए का कोड जेड दे रखा हो तो केवल दो ही रास्ते हो सकते हैं, या तो ए माइनस वन करके जेड पे आ जाऊं या फिर ए का उल्टा क्रमांक जेड होता है। मेरी बात को समझिएगा, अगर मेरे इस सीरीज को आप लगातार देख रहे हैं तो उल्टा क्रमांक आपको पता ही होगा। उल्टे क्रमांक से मेरा मतलब है कि अगर ए शुरुआत से वन नंबर पे आता है तो जेड पीछे से वन नंबर पे आता है। ठीक उसी प्रकार से आपको यहां इन दोनों चीजों से बहुत एकदम स्पष्ट नजर आ जाएगा कि आर का आई बना है, आई का आर बना है, यानी संभावना यही जताई जा सकती है कि रिवर्स हो। अगर याद है तो बहुत बढ़िया कि आर का उल्टा आई होता है, ये मुझे पता है, लेकिन अगर याद नहीं भी है तो मुझे ध्यान दोस्तों आर आता है 18 पे और 9 आता है आई, ठीक है ना। आपको एक तरीका बताया था कि 27 में से आप एक्चुअल संख्या घटा दीजिए, उल्टी संख्या आ जाएगी। 27 में से 18 गए 9, तो आप देख सकते हैं 9 ही आ रहा है। 27 में से 18 गए तो 9, 27 में से 9 गए तो 18। ये तरीका आपको समझ आ गया, मतलब मैं आपको ये कह सकता हूं कि ये इनके रिवर्स हैं। रिवर्स यानी उल्टे क्रम में है, जो सीधे क्रम में चलते हैं उसका जस्ट उल्टा, यानी कि Z पहले एक नंबर पे आएगा, Y दो नंबर पे आएगा, इस तरीके से। अब हम बात करते हैं दोस्तों, हमारे पास दे रखा है लंदन।
लंदन में ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलूंगा तो ही मजा आएगा, देखेगा। अगर मैं एल का ओ मान लेता हूं, क्यों मान लेता हूं दोस्तों, क्यों मानूं मैं? क्योंकि आपके चारों विकल्प की शुरुआत ओ से है। मेरी बात को सुनिएगा, चारों विकल्पों की शुरुआत ओ से है, यानी एल का उल्टा ओ है। एल का उल्टा ओ है मतलब ओ का भी उल्टा एल होगा ही होगा। ओ का उल्टा एल होगा तो ये मेरा काम खत्म कर गया और ये भी मेरा काम खत्म कर गया। इस ओ का भी उल्टा एल ही होना चाहिए, ये भी काम खत्म हो गया। बताइए क्या बहुत मुश्किल लगा मुझे? अगर एल का उल्टा ओ है तो ओ का एल होगा और उसके अकॉर्डिंग मेरे पास उत्तर सामने आ गया, मुझे कुछ भी ज्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ा। आगे लिए चलता हूं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। ये प्रश्न है दोस्तों सिलोजिज्म का। मेरे को याद नहीं कि एक भी पेपर ऐसा आया हो जिसमें सिलोजिज्म नहीं आई हो। दोस्तों एक एक करके कुछ पेपर पेंसिल है तो आप बहुत आराम से कुछ पेपर बनाइए और कुछ पेंसिल बनाइए, बहुत आराम से बनाइए। कुछ पेंसिल रबर हैं ये भी दे रखा है तो ये भी बहुत आराम से बनाइए, और सभी रबर डिब्बे हैं ये भी दे रखा है तो जो दे रखा है पहले उसको बना लो। यानी कि हमने देखा कुछ पेपर पेंसिल है, पेपर का कुछ भाग पेंसिल के पास है, कुछ पेंसिल रबर है तो पेंसिल का कुछ भाग रबर के पास है, और सभी जो रबर है वो डिब्बे के अंदर है, ये भी नजर आ रहा है। अब कुछ रबर पेपर हैं, देखिए दोस्तों ये रबर है, ये पेपर है, अभी तो दूर दूर नजर आ रहे हैं तो कहा नहीं जा सकता। कुछ पेपर डिब्बे हैं दोस्तों, ये पेपर हैं ये डिब्बे हैं, बताओ कहां मिल रहे हैं, अभी तो नहीं कहा जा सकता। तो जो दे रखा है उसके अकॉर्डिंग तो दोनों ही हमारे जो है तर्क वो एक्चुअली तर्क संगत नहीं लग रहे, निष्कर्ष अनुसारण अनुसरण नहीं करते हुए नजर आ रहे हैं। एक एक करके दोस्तों एक एक प्रश्न को अच्छे से हम कर रहे हैं सॉल्व आप लोगों के लिए। आपको दे रखा है दोस्तों अजीत कुमार का पुत्र है। वैसे तो लग रहा है अजीत कुमार का पुत्र है, मतलब अजीत कुमार तो नाम होता ही है, फिर भी आपको समझना पड़ेगा कि अजीत जो है वो कुमार का पुत्र है। और दोस्तों कुमार की बहन सुष्मिता, ये लीजिए साहब, कुमार की बहन सुष्मिता का एक पुत्र दीपक है और दूसरी एक पुत्री हरिश्मा है। दोस्तों यहां पे आ जाएगा पुत्र दीपक और उसकी सिस्टर यानी कह सकते हैं हरिश्मा। ये हरिश्मा नेगेटिव है, दीपक पॉजिटिव है, सुषमा नेगेटिव है, कुमार पॉजिटिव है और अजीत पॉजिटिव है। ये हमें ध्यान होना चाहिए। बाबू दीपक का मामा है। दोस्तों दीपक का मामा कैसे होगा कोई? दीपक का मामा होगा दीपक का पिता, दीपक की माता और माता का भाई, यानी यहां पे एक और बाबू आ जाएगा जो कि मामा होगा। तो ये आपको सारा के सारा दे रखा है। हरिश्मा बाबू से कैसे संबंधित है आप भी समझ सकते हैं। जब बाबू दीपक का मामा है दीपक का, तो हरिश्मा भी आ, हरिश्मा का भी मामा होगा ही होगा क्योंकि दोनों भाई बहन है। और हरिश्मा का मामा होगा यानी हरिश्मा भांजी हो जाएगी। बाबू के कितने भतीजे भांजे हैं? एक दो तीन, कुल मिला के।
इस क्वेश्चन के अनुसार तीन है हमारे पास। अजीत दीपक से कैसे संबंधित है दोस्तों? अजीत और दीपक ये चचेरे ममेरे भाई हैं, ये यहाँ पे दे रखा है ममेरे चचेरे मौसेरे भाई। तो कुल मिला के हमने तीनों देख लिए और मैं ये मानता हूं कि बहुत ही आसान सा एक प्रश्न था, बहुत ज्यादा टफ इसमें कुछ भी नहीं था। लिए चलते हैं आगे वाले प्रश्नों पे। दोस्तों कूटनीति भाषा में ऑर्डिनरी का दे रखा है आपको। अब ऑर्डिनरी के लिए कुछ ना कुछ आपको कोड दे रखा है, जैसा कि ओ के लिए वन हो गया, आई के लिए आपके पास सिक्स हो गया, ऐसा कुछ भी। अब रेडियन के लिए निकालना है तो मैं वापस एक ही बात कहना चाहूंगा कि रेडियन का कोड निकालने की जरूरत ही नहीं है आपको। आप कोशिश ये करिए कि रेडियन के लिए जो दिए गए विकल्प हैं उनको देखिए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों सभी की शुरुआत में टू आ रहा है, सेकंड वाला फोर है या नाइन है, पहले उसको चेक करते हैं। तो उसके लिए डी नंबर जो है दोस्तों रेडियन का, सॉरी ए, रेडियन का सेकंड नंबर जो है वो ए है। तो आप देख सकते हैं ये दोनों सेम होने चाहिए। तो आप एक बात पाएंगे कि ये तो नाइन और सिक्स है तो कैंसिल हो जाता है, फोर और नाइन है ये भी कैंसिल हो जाता है, और फोर और सिक्स है ये भी कैंसिल हो जाता है। मेरी बात को समझेगा, मैंने ए का कोड ही नहीं निकाला, मैंने ए के कोड को निकाले बिना ही उत्तर दे दिया, क्योंकि दोस्तों शुरू से दूसरा और आखिरी से दूसरा सेम होना चाहिए, शुरू से दूसरा आखिरी से दूसरा सेम नहीं है, शुरू से दूसरा आखिरी से दूसरा सेम है, यहां नहीं है और यहां भी नहीं है, तो जब नहीं है तो फिर मेरा उत्तर भी नहीं होगा। ये आंसर हो गया, मुझे निकालने की जरूरत नहीं पड़ी कि ए का कोड नाइन है, अपने आप आ गया। आगे लिए चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। यहां हम देखेंगे बहुत ही प्यारा प्रश्न दे रखा है दोस्तों, ग्यारह का 121 स्क्वायर होता है, ये देखते ही नजर आ रहा है। अब 121 का जीरो लगा दिया, मतलब ऐसा क्यों किया होगा? हो सकता है इसको 10 से गुणा किया गया होगा, यानी मैंने 11 का स्क्वायर करके इसको 10 से मल्टीप्लाई कर लिया, यानी कि अगर 9 का स्क्वायर 81 करूं तो 810 नहीं आ रहा है, 8 का स्क्वायर 640 करूं तो वो भी नहीं आ रहा है, 6 का स्क्वायर 216 करूं तो भी नहीं आ रहा है, और 7 का 1029 तो बिल्कुल नहीं आ रहा है। हाँ, ऐसा कर सकता हूं कि 11 का स्क्वायर मल्टीप्लाई किया है 11 माइनस वन से। ऐसा अगर मैं देखता हूं दोस्तों तो 9 का स्क्वायर होता है हमारा, 9 का 729 तो मुझे लगता है देखने की जरूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है दोस्तों? क्योंकि 9 का 81 होगा, पीछे 1 आएगा और 1 को जब 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आखिरी संख्या 8 होनी चाहिए थी, यहां 9 दे रखी है जो कि पॉसिबल नहीं होगा। 8 को एक बार ट्राई करता हूं दोस्तों, 8 का स्क्वायर होता है 64 और 64 को 8 माइनस वन यानी 7 से मल्टीप्लाई करके ट्राई करते हैं।
सात चौक अट्ठाईस का आठ हासिल लगी दो, सात छंग बयालीस तैंतालीस चौवालीस यानी चार सौ अड़तालीस। और मजे की बात देखिए यहाँ भी चार सौ अड़तालीस। आपने देखा, आपको समझ आया होगा कि मैंने इसको सीधा डिस्कार्ड, सीधा मना क्यों किया, क्योंकि मुझे लग ही रहा था कि अगर इक्यासी को आठ से मल्टीप्लाई करूंगा किसी भी हालत में जो आखिरी संख्या है, जो इकाई की संख्या है, वो नौ नहीं होगी, आठ होगी। आगे लिए चलते हैं दोस्तों, देखिएगा बहुत ही प्यारा प्रश्न है। बादल को नीला, नीले को बारिश, बारिश को फलाना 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 कहते हैं। ये सब नहीं पढ़ना एग्जाम में। आप एग्जाम में सीधा पढ़िए कि भैया ये जो पंछी हैं, ये पंछी कहाँ उड़ते हैं दोस्तों? पंछी उड़ते हैं आकाश आसमान में। जरा देखें आकाश आसमान या ऐसा कुछ भी दे रखा है क्या? आपको दे रखा है हवा, और हवा को कहते हैं पीला। तो हवा को अगर पीला कहते हैं तो मुझे इससे मतलब नहीं कि हवा किसको कहते हैं, मुझे केवल इस बात से मतलब है कि हवा को क्या कहते हैं। हवा को पीला कहते हैं, पीला मेरा उत्तर हो गया। एक एक करके दोस्तों प्रश्नों के अंत तक धीरे धीरे पहुंच रहे हैं। और मैंने जैसा कि कहा कि इस तरह के प्रश्न, मैथमेटिकल ऑपरेशन, गणितीय उपयोगिता, इनके जो प्रश्न हैं वो तो लगातार आ ही जा रहे हैं, रुक ही नहीं रहे। सबसे पहले दोस्तों बत्तीस, भाग को क्या कहते हैं जरा देखिएगा। भाग को कहते हैं प्लस, यानी इसमें आठ जोड़ दिया जाए। माइनस, माइनस का अर्थ है भाग दो, और गुणा, गुणा को क्या कहते हैं दोस्तों? गुणा को कहते हैं माइनस। तो गुणा हो गया माइनस, यानी माइनस बारह। और प्लस को क्या कहते हैं दोस्तों? गुणा, यानी यहां पे चार से गुणा कर देंगे। यहां पे अगर मैं देखूं तो मेरे पास यहां तो चार निकल के आ रहा है, और चार दूनी आठ, चार एकम चार, अड़तालीस नजर आ रहा है। दोस्तों अड़तालीस माइनस करना है किसमें से? बत्तीस और चार छत्तीस, तो छत्तीस में से अड़तालीस यानी माइनस करना है, उल्टा चल रहे हैं तो माइनस का बारह आ जाएगा। ये आप देख सकते हैं। पुनः देख लीजिए, ये बत्तीस तो बत्तीस ही रहेगा, इसमें आठ बटा दो यानी चार जोड़ दिया तो छत्तीस हो जाएगा। इधर बारह चौक अड़तालीस हो गया, छत्तीस माइनस अड़तालीस, माइनस का है तो माइनस के बारह आ गए। लिए चलते हैं दोस्तों लगातार एक एक प्रश्न पे। भारतीय राष्ट्रपति जो हैं राष्ट्र के प्रमुख हैं, ये हमें भी पता है। ये बिल्कुल सही बात है कि जो भारतीय राष्ट्रपति हैं वही तो राष्ट्र के प्रमुख कहलाएंगे। भारतीय संसद जो है दोस्तों राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनती है, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन अगर मैं कहूं कि राष्ट्र के प्रमुख राष्ट्रपति हैं, इसका कारण भारतीय सांसद इनसे बनी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यानी कि मैं कह सकता हूं ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन व्याख्या उचित व्याख्या नहीं कहलाएगी। ये इसका उत्तर हो जाएगा। ये आपको भी समझ आ रहा है। इस तरह के प्रश्नों में बात जो ध्यान रखनी है वो क्या है दोस्तों, कि आपके पास जो भी उत्तर दे रखे हैं, जो विकल्प दे रखे हैं, उसके बारे में सामान्य ज्ञान होना जरूरी है। सामान्य ज्ञान नहीं होगा तो ये प्रश्न छोड़ने ही पड़ेंगे।
देखिए दोस्तों, एक और प्रश्न ये है इनइक्वालिटी का प्रश्न जो आपको दे रखा है ना, उसको मैं फटाफट से एक साथ लिख दूं तो मुझे समझ में आता है कि W बड़ा है X से, X बड़ा है Y से और Y बड़ा है Z से। अब अगर कोई कहे आपसे कि Z बड़ा है W से, नहीं कह सकते। W बड़ा है Z से, निश्चित रूप से कह सकते हैं। W बड़ा है Y से, जरूर कह सकते हैं। X बड़ा है Z से, ये भी कह सकते हैं। प्रश्न में क्या दे रखा है दोस्तों, निश्चित रूप से गलत कौन सा है, तो आप देख सकते हैं जो पहला वाला था वो निश्चित रूप से गलत था, यही उत्तर सही था। गलत होने के बाद भी उत्तर सही यही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हुए आपको यह नजर आ रहा होगा कि जब मैं 0.16 को भागित करता हूं 100 से, आप देख सकते हैं दो शून्य मुझे लगाने थे तो मैंने 100 से भाग दे दिया, तो यहां पे पॉइंट हटा के या यूं कर दूं या दो जीरो हैं तो एक जीरो और दो जीरो यहां पे ले आया। ठीक उसी प्रकार से अगर मैं 1.02 को भाग कर रहा हूं तो एक तो 1 आ जाएगा, 0 आ जाएगा, 2 आ जाएगा और 0 लग जाएगा। 0.0102 ऐसा उत्तर अगर कहीं दे रखा है तो वही मेरा उत्तर है। ये आपको भ्रमित करने के लिए दे रखा है बस केवल मात्र। तो ए का उत्तर क्या हो जाएगा, मतलब इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ए। और यहां पे मैं समझता हूं दोस्तों आखिरी प्रश्न था आपके इस पेपर का, एक और पेपर समाप्त हो गया और अच्छे से बहुत ही विस्तृत रूप से मैंने आपको इसको समझाने का प्रयास किया। इसी तरीके से आप हमेशा बने रहिए, साथ देते रहिए हमारा, आपका ही प्यारा चैनल है दोस्तों ये Digital Tyari. धन्यवाद।
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.